आज के इस वीडियो में बात करेंगे DELHI THROUGH THE AGES के UNIT 4 के PART 2 के बारे में। इससे पहले पार्ट 1 बनाया जा चुका है UNIT 4 के लिए। अगर आपने नहीं देखा है तो मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप उसको देख लेंगे। और UNIT 4 का जो आज का हमारा टॉपिक है वो है दिल्ली कला और संस्कृति का केंद्र। इसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। इससे पहले सिलेबस देख लेते हैं एक बार। देखिए, 3 यूनिट हम कवर कर चुके हैं और चौथी यूनिट का एक पार्ट भी हम कवर, कवर कर चुके हैं शाहजहानाबाद के ऊपर जो था, और आज हम इसका कवर कर रहे हैं दूसरा पार्ट। आज ये यूनिट ख़त्म हो जाएगी। आपके सामने मेरा यूज़र नेम है insta का, यहाँ से आप मुझे फॉलो कर सकते हो और अपनी क्वेरी या क्वेश्चन यहाँ पर आप मैं आप पूछ सकते हो। और टेलीग्राम पर जाकर आप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, at the rate Eklavya snatak one जाके सर्च कीजिए और इस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। ये ग्रुप आपको काफ़ी हेल्प करेगा और आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। यहाँ पर आपको related to subject free PDF upload कर दी जाएगी आपके लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये टॉपिक। देखिए, 13वीं शताब्दी के दौरान क्या हुआ, 13वीं शताब्दी में दिल्ली सल्तनत की स्थापना हो गई थी। और जाहिर सी बात है, जब कोई नई, अ, नया साम्राज्य आता है तो वो अपने साथ कला और संस्कृति का भी बदलाव लाता है। तो फिर क्या हुआ, उत्तर भारत के सांस्कृतिक माहौल में भी बहुत बदलाव आया। 1206 में दिल्ली सल्तनत की नींव रख दी गई थी, जिसके बाद जो आए दिल्ली सल्तनत स्टार्ट कहाँ से हुई थी, तुर्की से। मोहम्मद गोरी तुर्की से आया था, ये सब तुर्की लोग थे, ठीक है। इनके द्वारा फिर क्या हुआ, तुर्की साम्राज्य की राजधानी क्या बनी, दिल्ली बनी। और दिल्ली उस समय एक महानगर के रूप में उभरी दिल्ली सल्तनत के टाइम पर, जो कला और संस्कृति का एक मुख्य आकर्षण केंद्र बनी, ठीक है। जो लोग खुरसाना से आए, खुरसाना देखो एक जगह का नाम है जो उस समय तुर्की में हुआ करता था और यहाँ पर तुर्की लोग रहते थे, ठीक है। खुरसाना से आए सांस्कृतिक और व्यावसायिक समूह, इनका व्यापक प्रतिनिधि केंद्र बना। क्या बना, दिल्ली। दिल्ली इनका व्यापक प्रतिनिधि केंद्र बना, यानी दिल्ली में आकर यहाँ पर इन्होंने संस्कृति का फैलाव किया, संस्कृति, अपनी संस्कृति को इन्होंने बढ़ाया। इल्तुतमिश के कार्यकाल के दौरान विश्व के विभिन्न भागों से विद्वान आए, गुणवान और उत्कृष्ट लोगों के आवास का विश्राम स्थान बना। इल्तुतमिश ने दिल्ली को इतना डेवलप किया कि यहाँ पर इसने इसे एक पर्यटन, पर्यटन स्थल बना दिया, ठीक है। लोग यहाँ विश्व से घूमने के लिए आते थे, ठीक है, आवास के लिए या विश्राम करने के लिए आते थे। और विश्व के बहुत सारे विद्वान लोग जो थे इल्तुतमिश से प्रभावित थे और यहाँ पर आकर उन्होंने इसकी, अ, संस्कृति को समझा।
इस, यह इस्लामिक दुनिया की एक महान प्रभावी राजधानी बन गई थी। यानी इल्तुतमिश के दौरान जो है इस्लाम काफ़ी फला फूला और ये इस्लामी दुनिया की एक महान प्रभावी राजधानी बन गई। भारतीय कला और संस्कृति सर्वदेशीय सांस्कृतिक व्यवस्था में विकसित हुई होने लगी। यानी जो अन्य देश थे उनके साथ मिलीजुली संस्कृति के रूप में विकसित होने लगी, जिसमें से फारसी संस्कृति, जो फारसी संस्कृति थी इसने अपना महत्वपूर्ण रो, रोल निभाया। बेसिकली जो तुर्की लोग थे वो फारसी संस्कृति को बढ़ावा देते थे या फारसी संस्कृति को अपनाते थे, तो फारसी संस्कृति की धाराओं ने यहाँ पर अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया भारतीय संस्कृति के में। दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत कला एवं संस्कृति का विकास कैसे हुआ? देखिए, तुर्की शासकों ने फारसी प्रभाव क्षेत्र की सांस्कृतिक परंपराओं से परिचित कराया। जो तुर्की शासक थे, जो तुर्की से जो लोग आए थे, उन्होंने उनको फारसी भाषा या फारसी का अत्यधिक ज्ञान था, तो उन्होंने फारसी को फारसी संस्कृति से सबको परिचित कराया, जो कि समान रूप से विकसित थी। यानी उस समय जो फारसी संस्कृति थी वो समान रूप से विकसित थी, वहाँ की विकसित संस्कृति थी। हालांकि ये उत्तर भारत की संस्कृति से भिन्न थी, क्योंकि उत्तर भारत के अंदर भारतीय मूल के राजाओं ने राज किया था, ठीक है। तो उस समय उत्तर भारत की जो संस्कृति थी वो फारसी संस्कृति से भिन्न थी, अलग थी। लेकिन इस्लामिक संस्कृति के प्रमुख केंद्रों, विशेषतः खुरसाना, खुरासान, खुरासान से विद्वान कलाकारों, नृत्यकों और गायकों के आगमन से फारसी, जो फारसी परंपरा थी वो फली फूली, ठीक है। खुरसाना मैंने अभी आपको बताया कि खुरसाना जो था वो तुर्की में एक जगह थी जहाँ पर लोग रहते थे, ठीक है। ये काफ़ी फेमस जगह थी उस समय की। तो यहाँ से जो विद्वान कलाकार, नृत्य, गायक ये सब आए, संगीतकार ये सब आए और इन्होंने फारसी जो संस्कृति थी, फारसी जो परंपरा थी, इसको बढ़ावा दिया और फारसी संस्कृति इस समय फली फूली। उत्तर भारत की कला एवं परंपराएं श्रोताओं की आवश्यकताओं और सामाजिक सांस्कृतिक परिवेश एवं संरक्षण प्रतिमाओं में परिवर्तन हुआ। जो उत्तर भारत के लोग थे, जब फारसी लोग यहाँ पर आए तो क्या हुआ, उत्तर भारत के लोगों की जो परंपरा थी, उनका रहन सहन था, उनका सामाजिक माहौल था, उनकी संस्कृति थी, इन सब में क्या हुआ, परिवर्तन आया। लोगों ने अपने व्यवहारों को बदला, लोगों ने अपने जो जो उनकी कला थी, जो उनकी संस्कृति थी, जो समाज में जिस तरीके से वो रहते थे, ठीक है, जो भाषा थी, उन सब चीज़ों को लोगों ने बदला।
उदाहरण के तौर पर मैं बताता हूँ, लोगों ने उस समय क्या करा, फारसी भाषा को सीखना शुरू कर दिया, क्योंकि तुर्की लोगों ने शासन स्टार्ट कर दिया था, ठीक है। तो क्या हुआ, फारसी संस्कृति फलना फूलनी शुरू हो गई। अब जैसा देश वैसा भेष, आपने सुना होगा ये, तो जैसा देश होगा वैसा ही भेष बनाना पड़ेगा। तो लोगों ने क्या करा, फारसी भाषा को पढ़ना शुरू कर दिया, उसमें दक्षता प्राप्त करनी शुरू कर दी, यानी फारसी भाषा को समझना शुरू कर दिया, ठीक है, पढ़ना शुरू कर दिया। जो उस समय मध्यकालीन भारत था उसकी साहित्यिक भाषा भी थी और प्रशासनिक भाषा भी थी, यानी जो साहित्य वगैरह कला साहित्य जो था वो सब कुछ फारसी भाषा के अंदर लिखा जाने लगा। और प्रशासनिक, प्रशासनिक होता है जो आधिकारिक भाषा जो होती है, जो प्रशासन इस समय चल रहा है, जो सरकार उस समय चल रही थी, उनकी भाषा भी जो है वो फारसी हो गई थी। तो इसलिए लोगों को, लोगों के जीवन में, लोगों की सामाजिक संस्कृति में परिवर्तन आना शुरू हो गया। दिल्ली जो है वो इस्लामिक अध्ययन का एक केंद्र बन गया, यानी यहाँ पर इस्लामी संस्कृति का, इस्लामी संस्कृति का प्रसार होने लगा। तो दिल्ली क्या हुआ, इस्लामिक अध्ययन का केंद्र बन गया। यहाँ पर असंख्य मदरसे बने। मदरसे में आप जानते हो यहाँ पर जो है लैंग्वेज सिखाई जाती थी और यहीं पर शिक्षाएं दी जाती थी इसके लिए, तो इस्लामिक अध्ययन का केंद्र बन गया और यहाँ पर असंख्य मदरसे बने। तेरहवीं शताब्दी तक दिल्ली फारसी साहित्य और भाषा के प्रसिद्ध अध्ययन केंद्र के रूप में विकसित हुई। तेरहवीं शताब्दी तक क्या हुआ, दिल्ली के अंदर फारसी साहित्य को सीखने के लिए और फारसी भाषा को सीखने के लिए अत्यधिक अध्ययन केंद्र खुले, ठीक है, और ये प्रसिद्ध हो गई कि यहाँ पर जो है फारसी भाषा को सीखा जाता है, सिखाया जाता है। एग्जाम्पल के लिए अमीर खुसरो जो उस समय के थे, अमीर खुसरो और अमीर हसन, ये फारसी भाषा के अग्रणी लेखक थे, यानी इनको फारसी भाषा का अत्यधिक ज्ञान था, एक्सपर्ट थे ये फारसी भाषा के अंदर, ठीक है। ये नैरेटर थे, लेखक जिसे हम कहते हैं, लेख लिखते थे फारसी भाषा में। अमीर खुसरा को, खुसरो का तो आपने नाम भी काफ़ी सुना होगा, ठीक है। और विशिष्ट कवि थे, ये कवि भी थे, कविताएं लिखते थे फारसी भाषाओं के अंदर। और उस समय जो कुछ भी इतिहास में लिखा गया वो फारसी के अंदर लिखा गया। फारसी भाषा को बहुत महत्वता दी गई उस समय के दौरान। कला और स्थापत्य का क्या रोल था उस समय में, इसकी बात करते हैं एक बार। देखिए, कला और स्थापत्य ये दो ऐसी चीज़ होती है जो किसी भी संस्कृति के, अब किसी भी संस्कृति को जो है वो अभिव्यक्त करती है, यानी बताती है। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताऊं, मुगलों के बारे में यदि हमें जानना है तो हम उनके किलों को देखते हैं, ठीक है, किलों के अंदर क्या-क्या स्थापित किया गया है इनको देखते हैं, तो ये उस समय की संस्कृति को हमें बताता है, ठीक है। ये देखते हैं कि उनके द्वारा क्या निर्माण क्या कराया गया, कौन सी कला को वो यूज़ करते थे, क्या चित्रकारी थी, ठीक है, कि किस टाइप की जो सौंदर्य वो सौंदर्यता का प्रयोग करते थे, ठीक है, क्या किन पत्थरों का उन्होंने प्रयोग करा, तो ये सब चीज़ें किसी भी संस्कृति को बताती है, अभिव्यक्त करती है। किसी भी संस्कृति को पहचानने के लिए ये दो चीज़ें बहुत ज़रूरी होती है। भारत में तुर्की शासन की स्थापना ने जहां एक और नए सामाजिक राजनीतिक व्यवस्था को दिशा प्रदान की, ठीक है। तुर्की साम्राज्य आने के बाद भारत ने एक सामाजिक और राजनीतिक व्यवस्था को बदल दिया और शासन व्यवस्था जो थी वो तुर्की शासन के हिसाब से चलने लगी। वहीं इसने कला में भी अपनी एक नई छवि छोड़ी, ठीक है। कला की दृष्टि से भी देखा जाए तो यहाँ पर इन्होंने महत्वपूर्ण बदलाव किए और इन्होंने एक नई छवि को प्रारंभ किया। दिल्ली के स्मारक दिल्ली के सुल्तानों द्वारा निर्मित स्थापत्य शैली को प्रदर्शित करते हैं। जो हम दिल्ली के आज स्मारक देखते हैं, जैसे लाल किला हो गया, कुतुब मीनार हो गया, राय पिथौरा का किला हो गया, ठीक है, तो ये सब चीज़ें क्या थी, ये उनकी स्थापत्य शैली को बताती थी कि उस समय में क्या-क्या स्थापित किया गया। तेरहवीं सदी के दौरान स्थापत्य शैली को भारतीय इस्लामिक शैली के रूप में भी देखा जाता है, यानी इंडो इस्लामिक शैली के रूप में देखा जाता है तेरहवीं शताब्दी में। यह कहा जाता है कि जो हिंदू और मुस्लिम जो दो कलाएं थी वो एक दूसरे से भिन्न थी, लेकिन फिर भी उन दोनों को एक दूसरे के साथ मिलाकर देखा जाता था। हालांकि ये दोनों कलाएं एक दूसरे से भिन्न थी, लेकिन फिर भी इन दोनों को एक साथ सम्मिलन यानी एक, एक साथ मिला के देखा जाता था। तुर्की शासकों ने भारतीय राजमिस्त्री यानी जो भारत में जो राजमिस्त्री थे, जो काम करते थे निर्माण वगैरह का, उनके कला कौशल का प्रयोग किया, ठीक है। उनके कला कौशल का प्रयोग करके उन्होंने अपनी इमारतों का निर्माण करवाया, अपने किलों का निर्माण करवाया, जो भी भवनों का उन्होंने निर्माण करवाया वो राजमिस्त्रियों, जो भारतीय राजमिस्त्री थे, उनके एक्सपीरियंस का, उनकी उनकी कला कौशल का उस, उन्होंने प्रयोग किया। भारतीय भवन निर्माण तकनीकी धार्मिक पद्धति पर आधारित थी। लेकिन जो भारतीय निर्माण, जो भारत में उस टाइम भवन निर्माण हुए, जो वो तकनीक का प्रयोग करते थे, जो वो टेक्नोलॉजी का प्रयोग करते थे, भारत के जितने भी निर्माण करने वाले थे वो थे धार्मिक, धार्मिक पद्धति, इस पद्धति को वो प्रयोग करते थे, ठीक है। जिसके अंतर्गत क्या होता था, मुख्य द्वार को, जो मुख्य द्वार हुआ करता था, खंभों पर टिकी कड़ियों की सहायता से बनाया जाता था। यानी खंभे होते थे और खंभों पर कड़ियों कड़ियों को डाला जाता था। कड़ियाँ आप जानते हो, लकड़ी की जो कड़ियाँ होती है, ठीक है, उन कड़ियों के हिसाब से मुख्य द्वार को बनाया जाता था। और भवनों में पत्थरों का प्रयोग करते थे ये लोग। इसके विपरीत इस्लामिक जो थी, इस्लामिक वास्तुशिल्प थी, वो मेहरबदार शैली पे थी, ठीक है। मेहरबदार शैली पे जोर दिया जाता था उसमें, मेहरबदार शैली। मेहरबदार शैली होती है जैसे जो गोल गुंबद वगैरह जो बनाई जाती है ना, उसे हम कहते हैं मेहरबदार शैली। आपने देखा होगा जो इस्लामिक भवन वगैरह जो होते हैं उनमें एक अलग शैली का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, बजाय हिंदू हिंदू धर्म के जो भवन वगैरह होते हैं उनके कुछ इस टाइप से जो होता है वो बना हुआ होता है, ठीक है। तो इसे कहते हैं मेहराबदार शैली, इसका प्रयोग किया जाता था इस्लामिक वास्तुकला के अंदर, जिसमें मेहराबों, गुंबदों, तहखानों, इन चीज़ों का ये लोग प्रयोग करते थे। ये इनके लिए विशेष मानी जाती थी भवनों के निर्माण के दौरान, ठीक है। जीव जंतुओं के चित्र इस्लाम में निषेध माने जाते थे। इस्लाम में जीव जंतुओं के जो आपने देखा होगा, ठीक है, दीवारों पर जो कलाएं की जाती थी, तो ये लोग जीव जंतुओं के चित्र वगैरह को नहीं बनाते थे। इस्लाम में कहा गया था कि ये सब कुछ वर्जित है, इनका प्रयोग जो है वो नहीं करना चाहिए। तो जीव जंतुओं का चित्रों का ये लोग प्रयोग नहीं करते थे। दीवारों की सजावट के लिए ये लोग सुलेखन कला का प्रयोग करते थे, ठीक है। सुलेखन कला यानी दीवारों पर कुछ लिखते थे उर्दू भाषा में या फारसी भाषा में, तुर्की भाषा में, इन चीज तुर्क फारसी भाषा उस समय प्रचलित ज़्यादा थी तो फारसी भाषा में लिखते थे, ठीक है। तो इनका प्रयोग करते थे दीवारों की सजावट के लिए। और इमारतों की सजावट के लिए ये बेल बूटेदार शैली का प्रयोग करते थे। बेल बूटेदार शैली होती है जिसके अंदर हम पत्तों का प्रयोग करते हैं, ठीक है, पत्ते होते हैं, फूल होते हैं, इन चीज़ों का प्रयोग करते हैं, उसे कहते हैं बेल बूटेदार शैली। बेसिकली इसके अंदर पत्थरों के अंदर पत्तों का निर्माण किया जाता है, पत्थरों को काट काट के। सल्तनत काल में मज़ारों, मस्जिदों, दरगाहों और किलों का निर्माण बड़े पैमाने पर किया। यानी ये जो सल्तनत काल चला इसके अंदर बहुत ज़्यादा निर्माण कार्य कराए गए, अत्यधिक निर्माण कार्य कराए गए, जिसमें मस्जिद थी, मज़ार थे, दरगाहें थी, किले थे, इन सभी का बड़े पैमाने पर निर्माण किया गया। संगीत की क्या स्थिति थी उस समय के, उस समय में, इसकी बात कर लेते हैं एक बार। संगीत के क्षेत्र में भी महत्वपूर्ण परिवर्तन उभर कर सामने आए उस समय में। सल्तनत के पूर्व दिनों में संगीत, अभिनय, नृत्य और गायकी का मिश्रण था, यानी इन चारों चीज़ों का मिश्रण था जिस समय दिल्ली सल्तनत का राज चल रहा था। और नाट्यशाला के ज्ञान को समाज के रसिक लोगों को आवश्यक संस्कार माना जाता, ठीक है। तुर्की शासन को, लेकिन जो तुर्की शासन था उसको नाट्यशाला पसंद नहीं थी, यानी वो नाटक के माध्यम से पसंद नहीं करते थे कुछ भी देखना या समझाना, तो उनको ये सब चीज़ पसंद नहीं थी। तो उस दौरान उन्होंने क्या करा, संगीत शब्द में कुछ परिवर्तन किया, उन्होंने संगीत में परिवर्तन किया। उसके अंदर उन्होंने मौखिक संगीत, संगीत, वाद्य संगीत और नृत्य कलाएं, इनको शामिल कर दिया। मनोरंजन के साधन में उन्होंने मौखिक संगीत, वाद्य संगीत, वाद्य संगीत होता है जो कुछ बजाते हैं, बजा बजा के जो दिखाते हैं, ठीक है, उसे कहते हैं वाद्य संगीत। नृत्य यानी कि जो डांस वगैरह जो होते हैं उसे कहते हैं नृत्य। तो इन कलाओं को शामिल कर दिया गया। और इसी दौरान तुर्की फारसी संगीत का विस्तार हुआ। तुर्की फारसी संगीत का इसके दौरान जो है विस्तार हुआ। फारसी और भारतीय संगीत के विशेषज्ञों ने सुल्तानों की प्रशंसा में, देखिए जब कोई भी सुल्तान आता है तो उसकी प्रशंसा करना या फिर उसके, उसको प्रोत्साहित करना, ठीक है, उसको खुश करना, वहाँ की जो प्रजा होती है या फिर जो अधिकारी होते हैं कहीं ना कहीं उनका महत्वपूर्ण कार्य बन जाता है वो ये सब कुछ करना। तो उस समय जो फारसी और भारतीय संगीतकार थे उन्होंने क्या करा, सुल्तान की प्रशंसा के लिए गजलें लिखी, कव्वालियाँ लिखी, ठीक है, उनको वीर पुरुष के रूप में प्रस्तुत किया जाता था लोगों के सामने। तो ये सब कुछ ये कलाकार संगीत के माध्यम से करते थे। और उन्होंने क्या करा, प्रत्येक संगीत में इसको स्वर लहरी में डाल दिया, यानी बैकग्राउंड म्यूजिक जो हम कहते हैं ना, स्वर लहर में इसमें <clears throat> बना दिया इसको, इन चीज़ों को। उसके बाद देखते हैं रंगमंचीय कलाकार, यानी जो स्टेज पर प्रोग्राम होते हैं उसका क्या रोल था, रंगमंचीय कलाकारों कलाकारों का उसका क्या रोल था। उनका कहते हैं कि उस समय पुनर्जागरण हुआ, दोबारा से उनका विस्तार स्टार्ट हुआ रंगमंच कला का, स्टेज पर जो प्रोग्राम वगैरह होते हैं उनका पुनर्जागरण हुआ। उसका रूप जो जिस रूप में उसका विस्तार हुआ उसे कहते हैं पतुरबाजी। उस समय पतुरबाजी के रूप में इसका विस्तार हुआ। अब पतुरबाजी क्या होता है, ये सामान्यतः पतर, पतुर, ये शब्द जो है ये संस्कृत भाषा के पत्री शब्द से लिए गए हैं, इसका मूल रूप है ये, ठीक है, इस शब्द से ये सब कुछ बना है। इसका मतलब होता है अभिनेत्री या अभिनेता, ठीक है। अभिनेत्री के माध्यम से, अभिनेता के माध्यम से हम जो भी कुछ बताते हैं, ज्ञान देते हैं, जैसे मान लो हमें किसी करेक्टर के बारे में कुछ बताना है तो हम क्या करेंगे, उस करेक्टर के, उस करेक्टर को अपने अंदर ढालेंगे, ठीक है, और स्टेज पर जाकर वेशभूषा को बदलेंगे और उसके माध्यम से हम उसके बारे में उसको बताएंगे। सूफी कवि मलिक मोहम्मद जायसी जो था ये पुतुर का उल्लेख करता था। और मलिक मोहम्मद जायसी किसके काल में था, अलाउद्दीन खिलजी के काल में था, ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी के काल में था वो। इसके अखाड़े, अखाड़े कहते हैं कि उस समय जो मनोरंजन का स्थल होता था जहाँ पर ये मनोरंजन कार्य चलते थे उसे कहते थे उस समय अखाड़े। तो ये सूफी कवि था ये मलिक मोहम्मद जायसी, और ये पुतुर उल्लेख करता था, यानी ये बो-, बोलता था पीछे से, और स्टेज पर जो था अभिनय करने के लिए स्वांग जो होते थे वो अभिनय करते थे, ठीक है, अपनी रूप सज्जा को बदलते थे, वेशभूषा को बदल के, डिफरेंट डिफरेंट टाइप ऑफ कपड़े पहन के या different different type of character को अपने अंदर ढाल के वो जो है उस समय बताते थे। तो ये सब कुछ क्या था, स्वांग के नाम से सब कुछ जाना जाता था, स्वांग, इसको स्वांग कहते थे। यानी किसी भी स्टेज प्रोग्राम के दौरान जो हम किसी करेक्टर को बताते हैं, फॉर एग्जांपल हम रामलीला देखते हैं, ठीक है, स्टेज पर रामलीला देखते हैं ना, तो क्या होता है वो हमें बताते हैं सब कुछ। तो उस समय में ये सब कुछ हुआ करता था जिसे हम स्वांग कहते थे। क्या कहते थे, स्वांग। तो यहाँ पर आपकी ये UNIT 4 कंप्लीट हो जाती है। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।